जय श्री राम। आइए बात करते हैं सिर्फ गोचर के बारे में। गोचर यानी चंद्र राशि से देखे जाने वाली ग्रहों की स्थितियां कि कैसा रहेगा जून 2022 का महीना, आपकी राशियों से ग्रहों की स्थितियां कहाँ किस भाव में बैठकर आपके लिए क्या देकर आएंगी, क्या अच्छा है और क्या बुरा है आपके लिए। ये है चंद्र राशि से देखे जाने वाली ग्रहों की स्थितियां, जिसको हम सामान्यतः गोचर कहते हैं। यानी यह आपकी पूरी कुंडली का फलित नहीं है, ये आपकी राशि से देखे जाने वाले ग्रहों की स्थितियों की योजना। यहाँ मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा ग्रह कहाँ किस भाव में बैठकर आपको फल देगा, क्या आपके जीवन में है, किन ग्रहों से आपको सीखना है, किन से कुछ लेना है, किन से सावधान रहना है और अपने जीवन में आगे बढ़ना है। क्योंकि बहुत बार व्यक्ति जीवन में योजना बनाता है, लेकिन क्या उसकी योजना कामयाब हो पाएंगी? जीवन में बड़े इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हो, क्या इस वक्त करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन देखा जा रहा है। अब आप देखिएगा कि चंद्र राशि यानी मकर राशि, अगर आपकी चंद्र राशि है, कुंडली में चंद्रमा 10 नंबर में बैठा हुआ है, बोलता नाम आपका मकर राशि के आधार पर है, तो यह वीडियो आपको इस महीने काफ़ी हेल्प करेगा। सबसे अच्छी बात, राशि का मालिक कहाँ है। भले ही आपको साढ़े साती का चरण चल रहा है, शनिदेव राशि से दूसरे घर में पहुंच गए, कह सकते हैं साढ़े साती का एक तीसरा चरण की हल्की सी शुरुआत इस ग्रह ने दिखाई है, लेकिन लंबे समय तक शनि यहाँ नहीं रहेंगे। अच्छी बात यह है कि शनि सेकंड लॉर्ड होकर सेकंड हाउस में, धन का मालिक धन भाव में है, अच्छा होता है, किसी न किसी तरह से धन के अवसर आपके लिए जीवन में लाता है, किसी न किसी प्रकार के धन की स्थितियां आपके लिए ये ग्रह लेकर आएगा। यहाँ से बैठ के एकादश भाव पर दृष्टि भी देंगे शनि, यानी इसको कहते हैं धन लाने के एक अच्छे संकेत वाला योग कि शनि कुछ भी करेंगे लेकिन आपके लिए तो देंगे, आपको किसी ना किसी साधन से लेकर अवश्य आएंगे शनिदेव, ये कहते हैं सेकंड हाउस में बैठकर, क्योंकि उनको जिम्मेदारी इस बार धन भाव की मिली हुई है। लेकिन बाकी अन्य ग्रहों की स्थितियां भी आपके जीवन में बहुत कुछ कहेंगी। जैसे राशि से तीसरे घर के अंदर चल रहे मंगल बृहस्पति के योग के बारे में कि बृहस्पति तीसरे में है, लंबे समय तक इसी जगह है। तीसरा भाव किसी भी राशि के लिए एक मेहनत को दर्शाने वाला भाव है कि आप अपने जीवन में किसी काम को लेकर कितनी सहजता और धैर्य से काम करते हैं, ये तीसरे भाव से आता। जब मंगल बृहस्पति जैसा ग्रह वहाँ बैठा हो तो ये उस योजना में सफलता के लिए जाता है, क्योंकि बृहस्पति यहाँ अगर बैठेंगे तो ये भी वर्ष भर लगातार एकादश भाव और नवम भाव पर अपनी दृष्टि डालेंगे।
इसका मतलब है जहाँ शनि भी दृष्टि डालते हैं वहाँ बृहस्पति भी दृष्टि डालते हैं। शनि की यहाँ दृष्टि है तो बृहस्पति की भी एकादश भाव पर दृष्टि है। अब इस बृहस्पति का सहयोग देने आया है मंगल, और मंगल कौन है? आपकी राशि से एकादशेश है। यहाँ देखने वाली बात है, बहुत ध्यान से समझने वाली बात है कि एकादश भाव का मालिक बृहस्पति के पास है और बृहस्पति एकादश भाव को दृष्टि दे रहा है नौवीं, यानी लाभ से एक संबंध बना, लेकिन वो संबंध तीसरे घर में बना, यानी कहीं ना कहीं लाभ प्राप्ति के लिए ट्रैवलिंग्स आपकी लाइफ में जुड़ गई है। ये महीना जब तक आप किसी ट्रैवलिंग्स से नहीं जुड़ेंगे, कोई यात्रा नहीं करेंगे, तब तक ये आपको ज़्यादा फल नहीं देगा। दूसरे नज़रिए से किसी का काम ही ट्रैवलिंग का ना हो तो अवश्य ही लोगों से कम्युनिकेशंस बनाकर internet, media, YouTube, Instagram, Facebook या कोई वेबसाइट्स है, इनके थ्रू जुड़कर आपको लाभ देता है ये योग। क्योंकि मंगल चतुर्थेश होके भी यहाँ है कि चौथा घर घर का होता है, घर के सुख का होता है। घर के सुख का मालिक अपने से द्वादश में तृतीयेश बृहस्पति है तो द्वादशेश भी है बृहस्पति। इसका मतलब फिर से ये कॉम्बिनेशंस स्थान परिवर्तन को दिखाता। कुछ लोगों का घर छुटना, घर बदलना, स्थान परिवर्तन होना, ट्रांसफर्स होना, तबादले हो गए, परिवर्तन के साथ दूसरी जगह पहुंच गए भी इसी योग में देखा जाता है। यानी कुछ लोग इस कॉम्बिनेशंस को दूसरे तरीके से समझे कि जो लोग चाहते हैं कि मैं अपने घर वापस आ जाऊं, उनके लिए अभी ऐसा कोई योग मंगल नहीं बनाता। यानी अभी भी दूरी, अभी भी ट्रांसफर, अभी भी स्थितियां बाहर की तरफ दिखती हैं, लेकिन धन के आगमन लगातार दिखते हैं, क्योंकि मंगल और बृहस्पति यहाँ से बैठकर धन भाग्य भाव को सीधा दृष्टि दे रहे हैं कि आप अपने सेल्फ एफर्ट से धन कमा रहे हो। आपके पास ऐसी योजना बनेंगी जिनसे धन मिलेगा, बस उनको पहचानने की आपको ज़रूरत है। तो वो स्थिति आपके लिए बेहतर दिखाई यहाँ दे रही है। वहीं शुक्र का राहु के साथ राशि से चौथे घर में योग है। शुक्र आपके लिए वो ग्रह है जो योग कारक है। योग कारक ग्रह का केंद्र त्रिकोण में जाना एक राजयोग का परिवर्तन होता है कि ये ग्रह अब योग कारक होकर आपको राजयोग देगा। ये ग्रह दशमेश है, दशमेश का दशम को देखना बेहतर है, पंचमेश होने के साथ भी ये बेहतर है। चौथे घर में शुक्र दिग्बली होते हैं और इनके ऊपर आपके राशि के मालिक शनि की दृष्टि भी है। यानी कुछ ना कुछ भूमि, जमीन, ज़्यादा प्रॉपर्टी से संबंधित सुख देने के लिए ये ग्रह तैयार है आपको। ये वो कॉम्बिनेशन है जो आपके जीवन में दर्शाता है कि हम आपको किसी ना किसी कारण से लाभ देंगे। पंचम भाव का मालिक है शुक्र तो शिक्षा, विद्या, बुद्धि के बल पे लाभ देते हैं। दशम का मालिक है शुक्र तो कार्य क्षेत्र में उन्नति देता है। यानी इस महीने ग्रहों के कॉम्बिनेशंस, ग्रहों की रूपरेखा लगातार आपके जीवन में एक फेवर को दिखा रही है।
जिसमें आपको मैंने यहाँ बताया कि धन का मालिक धन में दो प्लेनेट यहाँ हैं, वो भाग्य स्थान को देखते हैं, शुक्र दशम को देखते हैं, तो सूर्य बुध मिलकर एकादश को देखते हैं। यानी गोचर ने जिम्मेदारी तो अपनी पूरी ले ली। ऐसे में दशा भी अगर आपको और परफेक्ट लग जाए तो आप समझ लीजिएगा आपके वारे न्यारे करेंगे ये कॉम्बिनेशन। अदरवाइज जो गोचर अपना काम करेगा वो तो करेगा ही, वो तो अपने रिजल्ट देकर जाएगा ही जाएगा। उस चीज़ को तो आप समझ ही लीजिए कि ये प्लेनेट आपको देने के लिए आया है। 18 जून के बाद शुक्र का राशि परिवर्तन होगा, शुक्र पंचमेश होके पंचम के पूरे रिजल्ट देंगे। इस बार ये लक्ष्मी योग में परिवर्तित हो जाएंगे क्योंकि ये इस बार बुध के साथ रहेंगे। बुध 3 जून को मार्गी हो जाएगा, पंचमा पंचम भाव में बुध चलेंगे, साथ में होंगे सूर्य। कब तक होंगे सूर्य यहाँ? 15 जून तक होंगे, यानी 15 जून तक सूर्य यहाँ है, लेकिन इसको कोई खासा दूषित नहीं कर रहे। एक बात। दूसरा, 18 जून को शुक्र का परिवर्तन होकर यहाँ आ जाएगा, तब बनेगा शुक्र बुध का एक सुंदर योग। पंचमेश पंचम भाव में, नवमेश के साथ हायर एजुकेशन में बड़ी सफलता का योग दर्शाता है। कोई काम आपका शिक्षा का अटका हुआ है, कोई आप आपके जीवन में काम पैसे से संबंधित अटका हुआ है कि वो पैसा मेरा वहाँ से आ जाए, वो काम मेरा आ जाए, तो ये कॉम्बिनेशन उसको देगा, क्योंकि शुक्र बुध दोनों मिलके यहाँ से बैठ के सीधा लाभ भाव पे दृष्टि डालेंगे। इसका मतलब ही सीधा सीधा यही है कि ग्रह लगातार आने वाले समय में आपको एक अच्छी तरफ धकेल रहे हैं, अच्छी पोजीशंस की तरफ जा रहे हैं आप। इस गोचर ने ये कहा है कि देखिए जितना मैं कर सकता हूं उतना मैं आपके लिए करूंगा। आप अपना कोई भी काम कर रहे हैं उसमें असफलता नहीं देगा ये गोचर, क्योंकि मैं बहुत बार आप लोगों को बता चुका हूं, उसमें लोग बागों के कमेंट भी आते हैं, चाहूँ तो वो कमेंट मैं हटा सकता हूँ, कमेंट ऑफ भी कर सकता हूँ, लेकिन बहुत सारे अच्छे व्यूअर्स जो अच्छे हैं, जो मन से चीज़ देखते हैं, बातों को समझते हैं, उनका नुकसान हो जाएगा, वो अपने मन की बात हमसे पूछ नहीं पाएंगे। लेकिन वीडियो को छोड़ छोड़ कर देखना, स्किप कर देना, कुछ देखा कुछ नहीं देखा, कुछ समझ में आया नहीं, कि आप अपने लिए वीडियो सुनने के लिए 7-8 मिनट भी नहीं निकाल सकते हैं, तो फिर क्या फ़ायदा है आपका इस वीडियो को देखने का। आप वीडियो देखना बंद कर दीजिए, क्योंकि ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो ज्योतिष देखते हैं और संभलते हैं कि भैया ये राशि के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, मेरे पास पूरे वर्ल्ड में रहने वाले या हिंदुस्तान में रहने वाले हर किसी को व्यक्ति का हॉरोस्कोप नहीं होता।
तो मैं कैसे बता दूं उस पर लगाकर। हाँ, इंडिविजुअल कोई अपनी पत्री दिखाता है तो हम उससे गोचर को देख सकते हैं, लेकिन गोचर के बारे में हम बताते हैं कि आपके लिए गोचर कैसा है, कैसा है रहेगा आपके लिए महीना। तो कुल मिलाकर पोजीशन मेरे हिसाब से इस महीने बेहतर है। आप अपने काम पर ध्यान दीजिए, पूरी तल्लीनता से लगे रहिए, आपको फल कहीं ना कहीं अवश्य मिलेगा। तो ये था मेरा आज का विषय कि जून 2022 का महीना कैसा रहेगा। तो अपने आप में ग्रहों की स्थिति आपने देख ही ली है, बहुत अच्छी स्थितियों में दिखाई दे रही है। फिर से नए विषय के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा मैं, तब तक के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। जय श्री राम।